नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। लोकतंत्र नया नया रूप गढ़ रहा है, नया रूप ले रहा है। इसकी मिसाल देश की संसद से लेकर मध्य प्रदेश और तमाम राज्यों में दिखाई दे रही है। यह वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। यह है मध्य प्रदेश से आया वीडियो जो बता रहा है कि हम और आप जिन नेताओं को चुन रहे हैं वह किस तरह से नए नए करतब कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव जी पहुँचे महाकाल की नगरी उज्जैन और उनका स्वागत करने के लिए देखिए क्रेन से लटक कर पहुँचे bajrang bali. सिर्फ इतना ही नहीं, जिस तरह का जयकारा है, जिस तरह से लोग तालियाँ बजा रहे हैं, हम और आप मिलकर सोचेंगे कि लोकतंत्र क्रेन पे लटका हुआ है या फिर जब bajrang bali पहुँचते हैं वाहन के ऊपर और धम धम करते हैं, वहाँ लोकतंत्र नृत्य कर रहा है। यह नजारा अपने आप में बहुत दिलचस्प है और नए नेताओं, नए मुख्यमंत्रियों और लोकतंत्र के नए रूप की नई कहानी हम तक पहुँचा रहा है। आइए मेरे साथ चलिए देश की राजधानी, देश की राजधानी में बनी नई संसद के भीतर। नई संसद पर जिस तरह से नौजवान कूदे, तमाम हंगामा हुआ, सुरक्षा ब्रीच हुई, यानी सुरक्षा का कवच तोड़ा गया, उसे लेकर जिस तरह से खबरें आई, उन सब पर देश की संसद के भीतर ना तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ बोलने को तैयार हैं और ना ही देश के माननीय गृह मंत्री Amit Shah जी कुछ बोलने को तैयार हैं। हालाँकि प्रधानमंत्री Narendra Modi Hindi के एक अखबार को इंटरव्यू देते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, जागरण को उन्होंने इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने बताया कि कितनी चिंता की बात है इस तरह से जो हमला हुआ और इसके पीछे की जो ताकतें हैं उनके बारे में वह जिक्र करते हैं। लेकिन देखिए, सदन के भीतर इस पर सरकार कुछ भी बोलने को तैयार नहीं होती है, जबकि लगातार सदन के भीतर, लोकसभा और राज्यसभा के भीतर विपक्ष सिर्फ एक मांग करता है कि आप अपना स्टैंड क्लियर कीजिए कि यह जो सब कुछ हुआ इसे सरकार कैसे देखती है, किन वजहों से इतनी बड़ी जो चूक हुई है उसके पीछे के कारण क्या हैं। लेकिन सरकार बहादुर तो सरकार बहादुर है और वह लोकतंत्र की नई परिपाटी रचती है, क्योंकि अभी तक देश में जब संसद चल रही होती है तब सरकार, सरकार के जो नुमाइंदे हैं, खास तौर से प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री, इन सबको सरकार के किसी भी स्टैंड के बारे में कुछ भी बोलना होता है तो वह सदन के भीतर ही बोलते हैं। लेकिन देखिए, यहाँ तो बाहर का रास्ता उन्हें दिखा दिया गया जो यह मांग कर रहे थे कि सरकार सदन के भीतर बयान दे, क्योंकि वह ऑन रिकॉर्ड बयान होता है। सरकार, सरकार का स्टैंड इस मसले पर अभी तक जब हम आपसे बात कर रहे हैं, इस पर संसद के भीतर नहीं आया है। लेकिन यह मांग करने वाले विपक्ष के सांसद को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया और सिर्फ एक दो दिन के लिए नहीं, यह पूरा जो सत्र चलेगा इसमें वे बहस में हिस्सा नहीं ले पाएँगे। लेकिन कोई भी ऐसी कार्रवाई उस सांसद के खिलाफ नहीं की गई जिनके नाम पर यह पास इन लोगों को जारी किए गए थे। यही है नई संसद, नया लोकतंत्र और नई विधानसभाएँ। एक तरफ bajrang bali जी और दूसरी तरफ सदन के भीतर खामोश प्रधानमंत्री और गृह मंत्री। दोस्तों, देश में महिला सुरक्षा, महिला अधिकारों की क्या स्थिति है, इसकी दो खबरें आज अपने इस कार्यक्रम में मैं आपके साथ साझा करने जा रही हूं। कितना मुश्किल होता है कोई भी केस दर्ज कराना अगर आरोपी पावरफुल व्यक्ति है। यह शख्स जो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, यह है सज्जन कुमार, जेएसडब्ल्यू स्टील के एमडी। मोदी जी के बड़े भक्त माने जाते हैं। इनके वीडियो इस समय वायरल हो रहे हैं, जिसमें वे मंच पर खड़े होकर बता रहे हैं कि मोदी जी ने देश का कितना बड़ा उद्धार किया है। यह शख्स, इस शख्स पर आरोप लगा है, एक महिला ने आरोप लगाया है कि किस तरह से एक साल पहले इस महिला के साथ बलात्कार किया इस व्यक्ति ने, और उसके बाद लगातार दबाव बनाता रहा कि किसी भी तरह से मामला सामने ना आए, इसे दबाने की भरपूर कोशिश की, जितनी पावर थी सारा इस्तेमाल किया।
और जब कुछ समय बीतने के बाद महिला पहुँचती है पुलिस थाने, यह बात किसी गाँव देहात छोटे से कस्बे की नहीं है, यह बात है मुंबई की, जिसे देश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है। और आप देखिए यह महिला जो कि सोशल सेक्टर में काफी जानी मानी शख्सियत है, अभिनेता हैं, यह महिला पहुँचती हैं थाने दर्ज कराने इस शख्स के खिलाफ शिकायत। थाने से थाने से थाने, यानी एक थाना दूसरे थाने के पास भेजता है, दूसरा तीसरे के पास, और पूरा चक्कर लगाकर थक कर यह महिला खटखटाती हैं कोर्ट का दरवाजा। तब तक कोई मामला दर्ज इस शख्स के खिलाफ नहीं होता। और फिर कोर्ट आदेश देता है, कोर्ट कहता है, पूछता है पुलिस से, मुंबई पुलिस से कि आखिर क्यों आपने अभी तक इसकी FIR नहीं लिखी। और फिर बहुत मजबूर होकर मुंबई पुलिस को FIR दर्ज करनी पड़ती है। अब आप देखिए यह जो पूरा का पूरा मामला है इस शख्स के खिलाफ, और उससे पहले सुनिए इस शख्स का जो कनेक्शन है, अलग-अलग ढंग के कनेक्शंस आ रहे हैं, अलग-अलग ढंग के वीडियोस आ रहे हैं, कुछ वीडियो उत्तराखंड से भी इसके कनेक्शन जुड़ रहे हैं। उन सब पर अगर ना भी जाएँ, देखिए जिस समय इनके ऊपर केस होना चाहिए था, जिस समय पुलिस को तफ्तीश करनी चाहिए थी, ठीक उसी समय यह आरोपी व्यक्ति भाषण दे रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने खड़े होकर गुणगान कर रहा है कि अर्थव्यवस्था कितनी तेजी से आगे बढ़ रही है। आइए सुनते हैं इनको।
हमारे प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी, जिन्हें हम एक युग पुरुष मानते हैं, यह हमारा सौभाग्य है कि हमें ऐसे कर्मठ प्रधानमंत्री मिले जिन्होंने हमारे महान देश की काया पलट कर दी है। 2014 में जब प्रधानमंत्री जी ने कार्यभार संभाला था, तब भारत की जो जीडीपी थी वो मात्र दो ट्रिलियन डॉलर की थी, जिसे प्राप्त करने में हमारे देश को पैंसठ सड़सठ वर्ष लगे थे। आज केवल 10 साल से भी कम कार्यकाल संभालने के बाद भारत की जीडीपी 4 ट्रिलियन से भी ज्यादा तेजी से ऊपर जा रही है और हम बहुत तेजी से दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनते जा रहे हैं।
तो एक तरफ तो सज्जन जिंदल हैं और दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के जिला जज। जी हाँ, उत्तर प्रदेश जहाँ पर जबरदस्त ढंग से रामराज आया हुआ है, वहाँ पर बदायूं में एक महिला जज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को एक पत्र लिखती हैं और पत्र लिखकर अपना दुख सार्वजनिक करती हैं। वह कहती हैं, मिलॉर्ड, या तो मुझे इच्छा मृत्यु दे दीजिए या आत्महत्या करने की इजाजत दे दीजिए। वजह, यह पत्र अपने आप में बहुत कुछ कहता है। इसमें वह साफ-साफ कह रही हैं कि किस तरह से जिला जज उनका यौन शोषण लंबे समय से कर रहा है और जिस तरह के डिटेल्स के साथ यह पत्र उन्होंने लिखा है, उसके बाद एक तस्वीर साफ होती है कि महिलाओं को कोर्ट के भीतर, कोर्ट के बाहर न्याय मिलना लगातार मुश्किल होता जा रहा है। इन्हें, इन महिला जज को सबसे बड़ा दुख इस बात का है कि सिर्फ छह मिनट के भीतर इनकी अपील को खारिज कर दिया गया, सुनवाई नहीं हुई और जो आरोपी व्यक्ति है यौन शोषण का, वह अपने पद पर कायम है। जो डिटेल्स हैं वो हॉरिफाइंग हैं, वह डराने वाले हैं। वह बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश सहित पूरे देश में महिलाओं की और यहां पर न्याय देने वाली महिला की, क्योंकि यहां पर यह महिला जज साफ-साफ कह रही हैं कि मैं क्या न्याय करूंगी किसी और के साथ जब मैं खुद अपने लिए न्याय नहीं ले पा रही। और मानिए अगर यह महिला पत्र ना लिखती, सीजीआई के पास वह पत्र ना पहुंचा होता, तब हम और आप समझ नहीं पाते कि उत्तर प्रदेश में महिलाओं के ऊपर जो रामराज चल रहा है उसकी क्या स्थिति है, कितना न्याय मिल पाएगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कोई हस्तक्षेप करके उस जिला जज के खिलाफ कोई कार्रवाई कर पाएंगे, यह सब तो समय बताएगा, क्योंकि देश की राजधानी भी देख चुकी है, दिल्ली भी देख चुकी है कि यौन शोषण के आरोपी भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर कोई ठोस कार्रवाई अभी तक नहीं हुई, जबकि तमाम महिला पहलवान उनके खिलाफ एविडेंस देने सड़कों पर उतरे थे। ये दोनों तस्वीरें बता रही हैं कि मोदी जी का बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ और हिंदू महिला से और हिंदू लड़कियों की सुरक्षा से जो प्रेम है वह जमीन पर किस तरह से इंप्लीमेंट हो रहा है। दोस्तों, जिस समय यह नैरेटिव बिल्डअप करने की, यानी यह अवधारणा बनाने की कोशिश हो रही है कि जो लोग भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते हैं वे ही देश के खिलाफ हैं, यानी anti BJP is equal to anti nation, जिसके एक स्रोत देश के उपराष्ट्रपति धनखड़ जी हैं, उनका जो बयान आया है कि किस तरह से ये जो सारे के सारे भाव हैं, ये सारे के सारे जो आरोप लगते हैं, यह दरअसल देश के खिलाफ हैं। ठीक इसी समय हमें सुनना चाहिए जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन को, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज।
इन्होंने जो भाषण दिया वह भाषण लोकतंत्र के संकट को बिल्कुल दूसरे ढंग से हमारे और आपके सामने रख रहा है। इसमें इन्होंने बहुत बेबाकी के साथ बताया। बात ये सिर्फ 2023 की कर रहे हैं कि 2023 की शुरुआत कैसे हुई। इसमें यह बताते हैं कि किस तरह से बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म है दो पार्ट्स में, उसे जिस तरह से भारत में रोका गया, क्योंकि इसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और खास तौर से उनके मुख्यमंत्री के तौर पे जो कार्यकाल था गुजरात में, उस दौरान जो बड़ी घटनाएँ हुई उस पर सवाल उठाया है। तो शुरुआत ये बीबीसी डॉक्यूमेंट्री से करते हैं, फिर बात करते हैं कि किस तरह से जो राज्यपाल हैं, जो गवर्नर्स हैं, वह किस तरह से लोकतंत्र को बंधुआ बना के रख रहे हैं। और यहां वे उल्लेख करते हैं केरल के राज्यपाल का। वहां पे बताते हैं कि किस तरह से केरल विधानसभा ने जो बिल पारित किए, दो-दो बार पारित किए, और उसे भी राज्यपाल रोक के रखते हैं और भेज देते हैं राष्ट्रपति के पास। और इस तरह से चुनी हुई सरकार के कामकाज में बाधा पहुंचाने का काम राज्यपाल की जो एजेंसी है वह कर रही है। साथ ही वह सवाल उठाते हैं चुनाव आयोग की नियुक्ति का, कि इसे लेकर जिस बड़े पैमाने पर सरकार ने अपने ही लोगों को बैठाया है और चुनाव आयोग अगर निष्पक्ष नहीं रहेगा तो किस तरह से लोकतंत्र की रक्षा हो सकती है। और अंत में बेहद संवेदनशील विषय 370 को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कड़ा रुख अख्तियार करते हैं नरीमन।
A governor of a traditionally minority government state, that is Kerala, sitting over bills for periods of up to 23 months. When the Supreme Court rapped him on his knuckles, what did he do? There were eight such bills. One bill was assented to. Seven bills were referred to the president. Now, this again is a very disturbing feature because if there's a wholesale reference to the president, then the legislative activity of the states comes to a standstill. Because unlike a governor sending back a bill, and then after it is sent back, the governor then has to sign it. Once it lands up at the center's door and the center says no, that's the death. That's the death of the bill. It's over.
शुरुआत मीडिया पर नकेल कसने से होती है, इंफॉर्मेशन को डिसेमिनेट यानी लोगों तक पहुंचाने पर शुरू होती है और अंत आता है सुप्रीम कोर्ट के 370 पे। कश्मीर पर 370 का जो हटाया जाना है, 2018-19 का जो पूरा दौर है, तब से लेकर अभी तक 5 अगस्त 2019 को जिस तरह से हटाया गया 370 को, और उसके बाद 2023 में जो फैसला आता है उस पर भी बहुत गंभीर सवाल उठाते हैं पूर्व जज। इनको सुनकर यह लगता है कि अभी जो लोकतंत्र के सामने संकट है, उन संकटों को बेबाकी से खुलकर साफ-साफ कहने का हौसला जारी है, कायम है, और यह निश्चित तौर पर लोकतंत्र के लिए शुभ संकेत है। शुक्रिया।